हेलो फ्रेंड्स, तो आइए बात करते हैं मांगा के चैप्टर 1044 के बारे में, जो कि बहुत ही ज्यादा कमाल का था। तो आइए फिर शुरू करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं कवर पेज की, जिसमें हमें निजी और योंजी दिखाए जाते हैं, जिनको पकड़ लिया गया होता है और अब उनके ऊपर चाकू छुरी चलने वाली है, यानी कि अब उनके ऊपर रिसर्च होने वाली है। दोस्तों मुझे लग रहा था कि इनको बस कैद कर लिया जाएगा, लेकिन इनके साथ तो बहुत बुरा हो रहा है, अब दिल से बुरा लग रहा है इनके लिए। इसके बाद बात कर लेते हैं मांगा की, जिसमें हमें लूफी दिखाया जाता है और लूफी बोलता है कि क्या हो रहा है, मैं अभी कैसे खड़ा रह सकता हूं, मैं खो गया था, लेकिन मुझे लगता है कि मैं विस्फोट कर रहा हूं। और फिर वो हंसने लगता है, मतलब कुल मिला के वो लूफी हमें नहीं लग रहा होता है। इसके बाद हमें मोमो दिखाया जाता है, जो कि यमाटो से बात कर रहा होता है और उसे बताता है कि जो लूफी है वो जॉय बॉय है, ऐसा जुनेशा बोल रहा है। इसके बाद हमें सांजी दिखाया जाता है जो कि होश में आता है और जब वो लूफी का ऑरा महसूस करता है तो उसे लूफी में कुछ अजीब लग रहा होता है और यही हाल किड लॉ और ह्यूगोरो को होता है। इसके बाद हमें मार्को दिखाया जाता है, उसे भी लूफी थोड़ा सा अलग लग रहा होता है और वो ओतामा और नामी से बोलता है कि रोना धोना बंद करो, वो अभी मरा नहीं है, वो जिंदा है। अब मैं जो आपको बातें बताने वाला हूं इन्हें थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि ये फाइव एल्डर्स की कन्वर्सेशन है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आपको ध्यान से सुननी चाहिए। तो आइए फिर शुरू करते हैं। तो हमें अब फाइव एल्डर्स दिखाए जाते हैं, जिनमें से एक बोलता है कि हमने अपना एक काबिल एजेंट की जिंदगी दांव पर लगा दी है, हमें पता है ना कि हम लोग क्या कर रहे हैं। कुल मिला के इन्होंने अपने एक एजेंट का बलिदान दे दिया होता है, जिसे काइडो ने मसल दिया होता है। तो उनमें से एक बंदा बोलता है कि चाहे कोई भी एरा हो, चाहे कोई भी एरा हो, गोमू गोमू फ्रूट कभी भी वर्ल्ड गवर्नमेंट अपने अंडर में नहीं ले पाती है। 800 साल बाद भी हमारा यही हाल है। इसके बाद उनमें से एक बोलता है कि ऐसा लगता है जैसे वो फ्रूट हमें अपने आप से दूर करता है, यानी कि वो हमसे बचने की कोशिश करता है। तो उनमें से एक बंदा बोलता है कि ये होना असंभव है। फिर ये लोग जोन फ्रूट की बात करते हैं, थोड़ा ध्यान से सुनिएगा कि जोन फ्रूट की अपनी इच्छा होती है और ये वाला एक गॉड का नाम कैरी करता है। समझ रहे हैं आप? गोमू गोमू नोमी एक mythical Zoan type devil fruit है, mythical Zoan type devil fruit है दूसरी चीज दोस्तों, ये एक ह्यूमन ह्यूमन फ्रूट है। वन पीस की दुनिया में हमें अभी तक तीन ह्यूमन ह्यूमन फ्रूट दिखाए गए हैं। एक चॉपर ने खाया है, दूसरा खाया है सैन गोकू ने, जो कि उसे बुद्धा में ट्रांसफॉर्म होने की पावर देता है, और तीसरा खाया है लूफी ने, जो कि उसे गॉड निका में ट्रांसफॉर्म होने की पावर देता है। इसके बाद लूफी ने जो फ्रूट खाया है ह्यूमन ह्यूमन फ्रूट, अब इसकी पावर के बारे में हमें बताया जाता है। दोस्तों जो भी इस फ्रूट को खाता है उसे रबर की पावर मिलती है अपने बैटल के दौरान, लेकिन एक बात ध्यान रखिएगा कि उसे बस रबर की पावर मिलती है, उसके बाद वो सारा फ्रूट उसकी कल्पना पे काम करता है। जैसे कि आप लोगों ने किड का फ्रूट देखा है कि वो लोहा लंगड़ जमा तो कर लेता है, लेकिन उसको शेप देना यानी कि फिर उसे सोचना पड़ता है। ऐसे ही जो रबर की पावर है वो भी ऐसे ही काम करती है कि आपको रबर की पावर मिलती तो है, लेकिन उसके बाद आपको कल्पना करनी पड़ती है, आपको सोचना पड़ता है कि इसे मैं कैसे यूज करूं। ये फ्रूट एक अवतार है जिसको बोला जाता है द वॉरियर्स ऑफ लिबरेशंस का ये एक अवतार है। जब इस फ्रूट की अवेकनिंग होती है तो बंदा सन गॉड निका में ट्रांसफॉर्म हो जाता है, यानी कि अवेकनिंग पर ही ये पावर मिलती है। जब ये बंदा अवेकन हो जाता है, यानी कि जब ये फ्रूट अवेकन हो जाता है, तो जो रबर की बॉडी होती है वो दोस्तों और ज्यादा मजबूत होने लगती है। दूसरी चीज, अब उन्हें फ्रीडम मिल जाता है, यानी कि अब इस फ्रूट को वो लोग बहुत ही भयानक तरीके से यूज कर सकते हैं। सही मायने में ये पावर, ये फ्रूट बहुत ही ज्यादा खतरनाक है, क्योंकि भाई अब देवता की पावर मिल रही है, मतलब समझ सकते हो कि ये फ्रूट कितना ज्यादा पावरफुल है। इसके बाद हमें ओरोची दिखाया जाता है जो कि हियोरी से माफी मांग रहा होता है। वो बोलता है कि मैं तुम्हारे पिताजी का बहुत सम्मान करता था, लेकिन काइडो ने मेरा इस्तेमाल किया है, उसने मेरा इस्तेमाल तुम्हारे पिताजी के खिलाफ किया था। जिसके बाद हियोरी बोलती है तुम मुझे पागल बना रहे हो, मेरे पिताजी ने हमेशा अपने वादे को निभाया है, लेकिन तुम लोगों ने कभी भी अपना वादा नहीं निभाया है। वो जलते हुए तेल में खड़े हुए थे, तुम लोगों ने वादा किया था कि तुम लोग उनके साथियों को जाने दोगे, लेकिन उसके बाद भी तुमने अपना वादा नहीं निभाया था, तुमने उनके ऊपर हमला कर दिया था। दोस्तों वो यही बातें करती है, जिसके बाद वहां पर कांजूरो आता है। कांजूरो आकर ओरोची से चिपक जाता है, जिसके बाद ओरोची जलने लगता है। यानी कि मैं ये बोल रहा हूं कि कांजूरो नहीं आता है, मतलब उसकी बॉडी नहीं आती है। आपने जो वो फ्लेम देखा था, वो जो ब्लैक फ्लेम देखी थी, वही अब ओरोची के पास आती है और वो ओरोची से आके चिपक जाती है, जिसके बाद ओरोची जलने लगता है। इसके बाद हमें लूफी दिखाया जाता है और लूफी अब देखने में ऐसा लग रहा है कि हाँ उसने अपने फ्रूट के ऊपर कंट्रोल कर लिया है, यानी कि अब लूफी अपने होश और आवाज में आ चुका है। जिसके बाद वो बोलता है कि अब मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं अभी और लंबा लड़ सकता हूं। लेकिन वो ये भी बोलता है कि भाई जो मेरी धड़कनें हैं वो पता नहीं क्यों बहुत ही अजीब सी आवाजें निकाल रही है, मतलब एक तरह से वो बहुत फनी आवाजें होती हैं। लेकिन लूफी अब पूरी तरीके से अपने कंट्रोल में होता है और उसने अपने कंट्रोल बहुत अच्छी तरीके से फ्रूट के ऊपर ही बना रखे हैं। यानी कि एक तरह से होता है ना, पहले मुझे लग रहा था कि कहीं फ्रूट लूफी के ऊपर हावी ना हो जाए, तो ऐसा कुछ नहीं है। लूफी ने पूरी चीज को या फिर देखा जाए अपने पूरे फ्रूट को अपने कंट्रोल में कर रखा है और उसकी जो अवेकनिंग है वो बहुत ही कमाल की है। इसके बाद हमें काइडो दिखाया जाता है जो कि तबाही मचा रहा होता है और फिर उसकी निगाहें जाती हैं छत के ऊपर जहां पर लूफी खड़ा होता है। लूफी ने अपना फ्रूट अवेकन कर दिया है। तो जब आप उसकी अवेकनिंग की बॉडी देखोगे तो मैं अगर आपको बोलूं कि भाई आप इमेज मत देखो, बस मेरी नजर से देखो, तो अगर आप फूका बोशी को देखोगे तो वो काफी हद तक लूफी की अवेकनिंग से मिलता जुलता लगेगा। थोड़ा सा ध्यान से देखोगे, मतलब कि जब लूफी अपनी पावर का यूज करेगा, यानी कि जब अपने डोले फुलाएगा, तो काफी हद तक वो फूका बोशी की तरह ही लगेगा, बस निचली बॉडी को हटा दीजिएगा। इसके बाद जब लूफी के ऊपर काइडो की निगाहें पड़ती हैं तो लूफी अब ऊपर से नीचे आता है, तो कॉन्कर हाकी का यूज करते हुए लूफी नीचे आता है। इसके बाद जब वो काइडो को पकड़ता है दोस्तों, वो काइडो को ऐसे पकड़ता है जैसे काइडो कुछ है ही नहीं। जैसे एक इंसान के हाथों में सांप होता है वैसे ही लूफी के हाथों में काइडो होता है और वो फड़फड़ा रहा होता है। लूफी उसे एकदम बच्चों की तरह इस्तेमाल कर रखा होता है, जैसे बच्चे एक खिलौने के साथ खेलते हैं वैसे ही अब लूफी काइडो के साथ खेल रहा होता है। काइडो लूफी के हाथ से बचने में कामयाब होता है, तो काइडो अब ब्लास्ट ब्रीद का यूज करता है, लेकिन अब लूफी के आगे उसकी एक नहीं चलती है। ब्लास्ट ब्रीद लूफी के लिए एकदम खिलौने की तरह होता है और अब वो काइडो के ऊपर बहुत ही बुरी तरीके से भारी पड़ रहा होता है। काइडो लूफी से माफी मांगता है, वो बोलता है कि मैं तुमसे इस तरीके से नहीं जीतना चाहता था। जिसके बाद लूफी बोलता है कि अब वो बातें छोड़ो, अब हम लोग मैच खत्म करते हैं, और यहीं पर चैप्टर खत्म हो जाता है। दोस्तों ये चैप्टर बहुत ही ज्यादा कमाल का था, अवेकनिंग बहुत बढ़िया थी। अवेकनिंग को ही लूफी ने गियर फाइव नाम दे दिया है, जो कि काफी ज्यादा कमाल की है। देखिए फॉर्म इतनी अच्छी भी नहीं है, अगर मैं बोलूं कि फॉर्म बहुत ही ज्यादा कमाल की है तो बहुत ही ज्यादा कमाल की नहीं है, लेकिन हाँ जो पावर अब जो मिली है वो दोस्तों बहुत ही ज्यादा कमाल की है। एक तरह से लूफी को फ्रीडम मिल गया है, वो जो सोच सकता है वो वो कर सकता है। तो यहीं पर मैं समाप्त करता हूं, मिलता हूं अगली वीडियो में। जब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, कोरोना से सावधान, गुड बाय।